Welcome guys once again. और आज की इस वीडियो में हम Random mcq पढ़ने वाले हैं जो कि 16 और 17 होंगे आई थिंक। उसमें से आपके कितने आएंगे वो आप comment में ज़रूर बताना। सो एक तरह का एक पार्टिसिपेशन हो जाएगा, ठीक है, ताकि नेक्स्ट वीडियो भी हम उसी बेसिस पे बना पाएँ कि जितना पार्टिसिपेशन आप इतना इंटरेस्ट दिखा रहे हो, राइट। सो, फर्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है, जो भी आंसर होगा उसको मैं ब्लू पेन से टिक करूंगा और जो भी क्वेश्चन होगा रेड पेन से टिक होगा। और पहले ही uh, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि डायरेक्ट आंसर बताओ, डायरेक्ट आंसर बताओ, तो ये कोई uh, वो नहीं है कि जस्ट मैं आपको आंसर बता दूं और काम खत्म। यहाँ पे हम एक प्रॉपर डिस्कशन करेंगे, है ना, कि क्या इसका मतलब और किस uh, जो एमसीक्यू है, जो हमारा आंसर में एमसीक्यू दिया हुआ है, डिफरेंट ऑप्शन है, उनका क्या क्या अलग अलग मीनिंग है, ठीक है। सो दैट क्वेश्चन भले ही सोलह हो सतारह हो, बट इससे जो निचोड़ मिलेगा आपको वो कम से कम इससे डबल क्वेश्चन का होना चाहिए ना, बत्तीस तैतीस question answer आपको इससे मिलेंगे, राइट। सो क्वेश्चन पहला हमारा क्या है, hot air oven is a type of sterilization. So जो हमारा हॉट एयर ओवन है वो कौन सी टाइप का स्टरलाइजेशन है, राइट। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, पहले ऑप्शन पढ़ लेते हैं हम। सो ऑप्शन ए है हमारा mixture of moist and dry heat. So moist और ड्राई हीट दोनों का मिक्सचर, ये ड्राई हीट टाइप है, ये मॉइस्ट हीट टाइप है, कोगुलेटिव टाइप है। तो कौन सा टाइप का हमारा ये है? सो, इसका राइट आंसर हो जाएगा ड्राई हीट। सो जो हमारा हॉट एयर ओवन है वो ड्राई हीट मेथड पे बेस्ड होता है, राइट। मॉइस्ट हीट पे कौन सा होता है, ऑटोक्लेव, जो हमारा मॉइस्ट हीट होता है। और ऑटोक्लेव से ही क्या होता है, कोगुलेटिव टाइप, मतलब कि जो ऑर्गेनिज्म वो कोगुले, उनके जो प्रोटीन है वो डीनेचर हो जाते हैं, कोगुलेटिव टाइप, इसलिए वो मॉइस्ट हीट के अंदर आते हैं, ठीक है। ड्राई हीट में क्या होता है, ऑक्सीडेटिव डिस्ट्रक्शन होती है, एशेस में वो कन्वर्ट हो जाते हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या है हमारा, which test is done for pregnancy. Pregnancy में से कौन सा टेस्ट किया जाता है? सो फर्स्ट हमारा ऑप्शन क्या है, oestrogen, H G S C, human chorionic gonadotropin या ह्यूमन क्रोनिक ग्लैंड। सो इसमें से राइट आंसर हमारा हो जाएगा C, human chorionic gonadotropin hormone, ठीक है। इसको ही शॉर्ट फॉर्म में हम क्या कहते हैं, एच सी जी, राइट। अब ये और ये वर्ड थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है, ठीक है, तो कई बार स्टूडेंट इसको भी टिक कर देंगे, तो यही होता है कि आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड कितना एक्टिव है, राइट। देन थर्ड हमारा क्वेश्चन क्या है, टाइप फोर हाइपरसेंसिटिविटीज ऑफ, जो हमारी टाइप फोर हाइपर सेंसिटिविटी वो कौन सी इमीडिएट टाइप है हमारी, राइट, या फिर डिलेड टाइप है, या फिर कॉम्बिनेशन ऑफ इमीडिएट और डिलेड टाइप है, या फिर क्रॉस रिएक्टिव टाइप है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सो जो टाइप फोर होती है वो कहती है स्लो टाइप होती है, राइट, तो यानी वो डिले करेगी। तो डिले टाइप कौन सी हमारी टाइप फोर हाइपर सेंसिटिविटी, बहुत देर में हमको रिएक्शन देखने को मिलता है। जैसे कि ट्यूबरकुलिन हमारा टेस्ट होता है जिसमें कि हम पेशेंट को पीपीडी प्यूरिफाइड डेरिवेटिव प्रोटीन देते हैं पेशेंट की आर्म में, और उसका रिजल्ट अपने को नेक्स्ट डे देखने को मिलता है, ठीक है, ट्वेंटी फोर आवर बाद। तो क्या हुआ यहाँ पे, कोई चीज हमने इंजेक्ट की शरीर के अंदर, उस शरीर ने उसके खिलाफ क्या काम किया, बहुत लेट काम किया, 24 आवर बाद। कई बार क्या होता है इमीडिएट रिएक्शन होती है कुछ, जैसे कि हमने किसी को ब्लड चढ़ा दे गलत तो इमीडिएट बॉडी रिस्पॉन्स कर देगी, ब्लड सेल टूटने स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है, रैशेस हो जाएगा, चेस्ट में पेन हो गई, तो क्या होगा, ये हाइपर सेंसिटिव टाइप 1 होगी, बहुत ही तेजी से रिएक्शन होने वाला इस, इस, इस कंडीशन में, राइट। तो इमीडिएट टाइप होती है हमारी हाइपर सेंसिटिविटी 1। देन नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, which organ is most affected during jaundice. तो जॉन्डिस क्या है, जिसको हम पीलिया कहते हैं, उसमें से कौन सा उस कंडीशन में हमारा जो ऑर्गन है वो, अ, अफेक्ट होता है, डैमेज होता है। सो ऑप्शन ए है हमारा पेनक्रियाज, हार्ट, लीवर और लंग्स। सो जॉन्डिस क्या है, मेनली लीवर से रिलेटेड प्रॉब्लम है, है ना। लीवर अपना जो काम है सही से नहीं करेगा तो एज अ रिजल्ट हमको जॉन्डिस देखने को मिल सकता है। सो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, लीवर हमारा मोस्ट अफेक्टेड ऑर्गन होता है किसमें, जॉन्डिस के केस में, ठीक है। और जॉन्डिस भी फिर प्री जॉन्डिस, पोस्ट और, अ, जो हमारा एक्चुअल जॉन्डिस है, इन तीनों में डिवाइड होता है। ये एक अलग, अ, टॉपिक हो सकता है, ऑलरेडी वीडियो भी इसकी बनी हुई तो आप वो चेक कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर 5 क्या है, लेप्रोसी इज कॉज्ड बाय। तो leprosy is caused by, leprosy क्या है, जिसको हम कोढ़ कहते हैं ना, जैसे पुराने सीरियल में देखा होगा कोढ़ हो गया, कोढ़ी को, तो वो किस, अ, किसकी क्या कहते हैं उसको, लेप्रोसी कहते हैं इंग्लिश में वर्ड, ठीक है। तो किसके कारण होता है वो, माइकोबैक्टीरियम, क्लोस्ट्रीडियम, एसिनीटोबैक्टर और लिस्टीरिया। देखो जिन्होंने बुक नहीं पढ़ी होगी, अ, उन ये क्वेश्चन तो उनके बाउंस मारेगा, कुछ भी आंसर देंगे, बट जिन्होंने थोड़ा सा भी हम, अ, डिस्कस करते थे, सारी वीडियो मैंने खुद पर्सनली डिस्कस किया हुआ है, उन सबको वीडियो को अगर देखो तो आप इजीली इसको फा-, फाइंड आउट कर सकते हैं क्या इसका राइट आंसर होगा। तो राइट आंसर इसका होगा माइकोबैक्टीरियम, ठीक है। यहाँ पे बंदा इ-, इ-, इस चीज को जिन्होंने नहीं पढ़ी बुक उसको इस ऑप्शन को नलीफाई कर देंगे माइकोबैक्टीरियम हो सकता है, क्योंकि माइकोबैक्टीरियम क्या है, टीबी के रिलेटेड है, पर माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस एक स्पीसीज है, माइकोबैक्टीरियम जीनस है। माइकोबैक्टीरियम लेप्रे एक बैक्टीरिया होता है जो लेप्रोसी कोर्स करता है, ठीक है। तो ये जीनस किसका, मतलब पूरी फैमिली माइकोबैक्टीरियम की, बट उसका टीबी केस में ट्यूब, ट्यूबरक्लोसिस होता है और लेप्रे केस में लेप्रोसी होता है, राइट। तो एवियम वगैरह और भी बहुत सारे होते हैं ये, बट यहाँ पे माइकोबैक्टीरियम हमारा राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के regarding, right. Melatonin is secreted by, तो मेलाटोनिन, तो मेलाटोनिन सिक्रेटेड बाय, मेलाटोनिन कहाँ से सिक्रेट होता है हमारे, किस पार्ट से, ए हमारा हो गया thyroid gland, mel-, melanoma, pineal gland या प्रोस्टेट ग्लैंड। तो पीनल ग्लैंड रिस्पॉन्सिबल है for the secretion of mel-, melatonin, right. Then हमारा सेवंथ क्वेश्चन है, decrease level of blood cell is called as. जब हमारे ब्लड सेल्स जो है वो डिक्रीज होते हैं उसको क्या कहते हैं उस कंडीशन में या उस कंडीशन को, तो इरिथ्रोसाइटोसिस, इरिथ्रोसाइटोसिस वर्ड साइटोसिस तो मतलब इंक्रीज होता है, तो ये तो ऑप्शन गया।
पैनसाइटोपिनिया, एरिथ्रोपीनिया, एनीमिया। एनीमिया क्या होता है? रेड ब्लड सेल का कम होना एनीमिया कहलाता है। और ब्लड सेल में बहुत सारे ब्लड होते हैं, सेल्स हो सकते हैं, मतलब कि प्लेटलेट भी होंगे हमारे और देन फिर डब्ल्यू बी सी भी होंगे और आर बी सी भी होंगे। इरिथ्रोपीनिया, इरिथ्रो मतलब होता है आर बी सी, पीनिया होता है आर बी सी की कमी, राइट। और एक काइंड ऑफ सिंड्रोम भी होता है, राइट। इसका राइट आंसर क्या होगा? Pancytopenia. Pancytopenia is right answer, जिसमें कि क्या होता है, हमारे बॉडी के जो तीनों इंपॉर्टेंट सेल होते हैं ब्लड सेल में, प्लेटलेट, डब्ल्यू बी सी और आर बी सी, तीनों के तीन ये डिक्रीज होने लग जाते हैं, राइट। ए प्लास्टिक एनीमिया भी इस कंडीशन को ही कहते हैं, ठीक है। एट्थ क्वेश्चन क्या है? The sugar molecule present in nucleotide. तो न्यूक्लियोटाइड क्या है? जो हमारा न्यूक्लियस होता है, डीएनए जो बनता है प्रॉपर पूरा, तो वो डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों से मिलके बनता है। जैसे, जैसे कि हमारा फॉस्फेट ग्रुप हो गया, देन न्यूक्लियोटाइड हो गया। उस, अब न्यूक्लियोटाइड किसका बना होता है, मतलब इसके अंदर कौन सा शुगर मॉलिक्यूल होता है? शुगर भी इंपॉर्टेंट होता है, बैकबोन एक तरीका होता है वो किसी भी हमारे जो डीएनए स्ट्रक्चर होता है या आरएनए का। सो, जो हमारा न्यूक्लियोटाइड होता है उसमें कौन सी शुगर होती है? पेंटोज शुगर होती है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये पेंटोज शुगर, ठीक है। तो कैसा स्ट्रक्चर होता है पेंटोज का, बस जहाँ पे हमको फाइव डायमेंशन देखने को मिलेंगे, तो इस तरह कुछ हमारा पेंटोज स्ट्रक्चर होता है, फाइव साइड है इसकी ना, राइट। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हैंसन बेसिलस इज अ, तो हैंसन बेसिलाई क्या है हमारा, इसका ऑप्शन क्या क्या है? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस है, माइकोबैक्टीरियम एवियम है, माइकोबैक्टीरियम लेप्रे या ऑल ऑफ अबव, या सारे के सारे को हम हैंसन बेसिलाई कहते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? लेप्रे। माइकोबैक्टीरियम लेप्रे का दूसरा क्या नाम है? हैंसन बेसिलाई। और माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस का क्या है? कॉस्ट बेसिलाई, ठीक है, K O C H, Robert Koch bacteria उसके नेम पे, और हैंसन लेप्रे जिन्होंने डिस्कवर किया उसके नेम पे है, राइट। एट्थ क्वेश्चन क्या है? Which of the following is non acid fast organism. तो इनमें से कौन सा है जो कि एसिड फास्ट नहीं है, राइट। सो ए हमारा एमसीक्यू है, tuberculosis, actinomycetes, nocardia, none of above, या इनमें से कोई भी हमारा नॉन एसिड फास्ट नहीं है। तो इसका राइट आंसर हमारा हो जाएगा डी, नन ऑफ अबव। इनमें से कोई भी नॉन एसिड फास्ट ऑर्गेनिज्म नहीं है, क्योंकि क्या ये सारे के सारे जो हमारे ऑर्गेनिज्म है ये एसिड फास्ट ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। तो इसलिए हमारा डी आंसर हो जाएगा, वो राइट हो जाएगा इस केस में। इस तरीके इसी तरह के देखो क्वेश्चन बिल्कुल आसान होते हैं, बट ठीक है बिल्कुल कंफ्यूजिंग है, आ, तो इसी तरह के क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने चाहिए, right. Fluorescence stain are following except, तो इनमें से कौन सी फ्लोरेसेंस है वो नहीं है, बाकी सारी फ्लोरेसेंस है। तो ए हमारा हो जाएगा auramine, rhodamine, silver impregnation, none of above. तो इसका क्या आंसर राइट आंसर हो जाएगा? राइट आंसर इसका होगा हमारा सिल्वर इम्प्रेग्नेशन। सिल्वर इम्प्रेग्नेशन कोई हमारी फ्लोरेसेंस स्टेन नहीं है, ठीक है। बाकी रोडामाइन और जो हमारी औरामाइन है वो हमारी फ्लोरेसेंस स्टेन के अंडर आता है, राइट।
सिल्वर इम्प्रेग्नेशन वैसे किसके लिए करते हैं? जो हमारे माइन्यूट पार्टिकल होते हैं ना, जैसे कि फ्लैजेला हो गया बैक्टीरिया का, जो फ्लैजेला होता है वो बहुत पतला होता है, तो अंडर माइक्रोस्कोप वो हमको इजीली नहीं दिखने वाला, इसलिए हम उसको सिल्वर से कोट कर देते हैं और एक तरीके से अंडर माइक्रोस्कोप देखते हैं, जो जरा से मैं आपको एग्जांपल सा बता रहा हूँ, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, twelfth, bacterial structure involve in respiration. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार बहुत अजीब तरीके घुमा के आ जाता है। तो बैक्टीरियल कौन सा स्ट्रक्चर है जो कि रेस्पिरेशन में इन्वॉल्व होता है? राइबोसोम, मीजोसोम, फ्लैजेला और सेल वॉल। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मीजोसोम। मीजोसोम बहुत इंपॉर्टेंट है रिगार्डिंग द रेस्पिरेशन। तो बैक्टीरिया का स्ट्रक्चर जो कि रेस्पिरेशन, और ये कहाँ होते हैं? और अराउंड द सेल वॉल ही होते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है एंडोस्कोप इज स्टरलाइज बाय। तो एंडोस्कोप होता है जो हमारा, उसको किससे स्टरलाइज करते हैं हम, है ना, जो टेस्टिंग के दौरान यूज करते हैं एंडोस्कोप, एंडोस्कोपी जब कहते हैं हम पेश नहीं करनी है, तो इससे हम किस किस चीज़ से स्टरलाइज करते हैं? सो ऑप्शन ए है हमारा फॉर्मेल्डिहाइड, ऑटोक्लेव से, ग्लूटल्डिहाइड या अल्कोहल से। तो इसका राइट आंसर सी हमारा ग्लूटल्डिहाइड हमारा केमिकल जिससे हमको स्टरलाइज करते हैं, इसी को हम सिडेक्स भी कहते हैं, ध्यान रखना सिडेक्स, ग्लूटल्डिहाइड को सिडेक्स भी कहा जाता है। क्वेश्चन 14 हमारा क्या है, all of the following are motile except. तो इनमें सारे मोटाइल है, कौन सा नहीं हो बताना है। प्रोटियस, इकोलाई, विब्रियो, क्लेबसिला। तो प्रोटियस स्वार्मिंग कारण मोटाइल है ही है, इकोलाई भी मोटाइल होता है, और विब्रियो तो शूटिंग मोटिलिटी देता ही है, डार्टिंग मोटिलिटी जिसे हम कहते हैं। क्लेबसिला ही बचा जो कि नॉन मोटाइल है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Klebsiella. Fifteen question, oil and grease are sterilize by. जो ऑयल होते हैं, ग्रीस होते हैं, किससे स्टरलाइज किए जाते हैं? ऑटोक्लेव से, हॉट एयर ओवन से, इंसिनरेशन से, वाटर बाथ से। किससे स्टरलाइज किए जाते हैं? तो इसको हम स्टरलाइज करते हैं हॉट एयर ओवन से। जो हमारे ग्रीस और ऑयल होते हैं हॉट एयर ओवन से इसको हम स्टरलाइज करते हैं, right. Now question number sixteen क्या है, which immunoglobulin provide local immunity. तो इनमें से कौन सी हमारी आईजी है जो कि लोकल में इम्यूनिटी देती है? आईजीएम, आईजीजी, आईजीए या आईजीडी। तो आईजीडी जो सॉरी आईजीए होती है हमारी, वो होती है लोकल इम्यूनिटी, मतलब कि स्क्रीशन में, मिल्क में, ब्लड में, तो अलग अलग जगह पे म्यूकस में वहाँ पे ये मिलती, तो अराउंड द लोकल एरिया अपने को ये एक्ट करने को देखने को मिलती है, राइट। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आईजीए। तो ये थे हमारे 16 क्वेश्चन। 16 में से आपके कितने सही है वो आप नीचे comment में बताना, और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना। नेक्स्ट वीडियो हम कोशिश करेंगे कि अब रूटीन में बनाई जाए, मतलब वीक में एक वीडियो आई जाए। अभी थोड़ा बिजी शेड्यूल चल रहा था, सो कोशिश करूँगा कि वीक में एक वीडियो आई जाए। बहुत लोग मैसेज आ रहे थे कि सर एमसीक्यू वगैरह, सो, uh, देखेंगे धीरे धीरे कुछ नया भी चीज़ें लाने की सोच रहा हूँ, बाकी हम देखते हैं क्या करते हैं, ठीक है।